बिस्मिल्लाइ रवानि रईम असलाम अलेकूम दोस्तों कैसे हैं आप अमीद हैं आप सब ठीक होंगा लगाल आप सब को अपनी जुमान में रखें आमीर अलाहमामी आज मैं बनाने जारी चपटे खटे आलू जो बहुत ही मज़दार बनता है और इसे बनाने के लिए जो समान हमें चाहिए वो यह है 500 गिराम मैंने आलू लिये दे और इसको छिलका उतारके मैंने चौप कर लिये इमली लिये मैंने आदा कप इमली को भीगो दिया था और इसके बीश निकाल लिये मैंने राई लिये मैंने आदा चाय का चमच देही लिया है मैंने दो खाने के चमच फूट कलर लिया है मैंने एक चूटकी धनिया जीरा लिया था मैंने आदा आदा खाने का चमच और इसे मैंने तवे पे भून लिया था भूनने के बाद मोटा मोटा कोट लिया है चीनी लिए मैंने आदा खाने का चम्मच, चाट मसाला लिए एक चाय का चम्मच, नमक लिए एक चाय का चम्मच, कड़ी पत्ता लिए मैंने आठ से दस अदर, खुटीवी लाल मुर्चे लिए मैंने आदा खाने का चम्मच, चले बनाने स्टार्ट करता है सबसे पेले हम आलु बालने रख देंगे एंने पेले ही दीक हुदी पानी रख दिया थे दस से 15 लुट लहीं गएंगे आलु बलने मे आदा चैका चमत नंच भी शामिल करदेंगे अब आलु गणने तक हम आलु को पकाएंगे आप इसको मेंने निकाल लिया बिसमें मिक्स कर लें इसे चार खानी की चमश मैंने तेल ले लिया उप ये निदर करीपता शामिल कर देंगे मेरे पास सुखा हुआ था कड़ी पता आपके पास प्रेश होता आप वही लीजिएगा मैंने जाहिदाना अब इसमें जैसे ही कुछ को आईगी तो हम मसाले शामिल कर देंगे बहुत ही मज़ेदार बनते हो और बहुत ही असान है बनाना मसाले शामिल कर देंगे बिल्कुल हलकी आच पर अब इसके अंदर हम आलु शामिल कर देंगे बिसमल्लाय रमानी रही आलु शामिल करने के बाद इंबली इसको एक से दो मिनट के जिन देंगे बहुत ही मज़ेदार बनते हैं दोस्तों यह और बहुत ही असान है हल्की फुल्की भूख आपको लगे तो आप यह बनाकर ठालिया करें यह देखें एक से 2 मिनट हो चुके आप इसके अंदर हम देंगिशामिल करतेंगे दोखने के चमस्ट चमश मैं आपको बताया था है और एक से 2 मिनट और लग एंभूनने में फिर यह तयार है होती मज़ेदार बनते हैं देखें चट्पटे आपको देखें 1-2 मिनट हो चुके हैं कालू खटते तयार हैं आप भी बनाईएगा और मुझे बताईएगा या आपको कैसे लगे दुआओं में मुझे याद लखेगा अपना धेर सारा खया लखेगा शुग्रिया एंड अला आपिर